नमो नमः। इस वीडियो में हम जानेंगे विसर्ग संधि की अगली संधि रुत्वम संधि के बारे में, यानी रुत्व के बारे में। तो आइए देखते हैं। कहते हैं रुत्वम यानी विसर्ग को र करने का नियम। इससे पहले हमने जाना था उत्तम। उत्तम में क्या था? उ होता था, यानी विसर्ग का उ बन जाता था। यहां रुत्वम में क्या है? विसर्ग को क्या बन जाता है? र, यानी र बनने का नियम। तो इस नियम में क्या कहते हैं? यदि अ आ के अतिरिक्त, यानी अ और आ के अतिरिक्त, यानी इसके अलावा किसी भी अन्य स्वर के बाद, यानी अ आ को छोड़ करके बाकी कोई भी स्वर हो और उसके बाद अगर विसर्ग हो और उसके बाद कोई स्वर हो, यानी कि अ आ को छोड़ दिया, उसके बाद कोई भी स्वर हो, उसके बाद विसर्ग लगा हो, उसके बाद फिर कोई भी स्वर हो, तो क्या बन जाता है? विसर्ग को र बन जाता है। यह पहला नियम। दूसरा, या वर्गों का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण हो या य र ल व ह में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग को र हो जाता है। यानी जिस तरीके से पहले उत्तम में उ हो रहा था, इसी प्रकार से यहां रुत्वम में विसर्ग को र हो रहा है। कैसे देखते हैं। सबसे पहला वाला नियम, नियम एक क्या कहता है? कह रहे हैं अ आ के अतिरिक्त। अब यहां पे लिखते हैं अ आ के अतिरिक्त, ठीक है, कोई सा भी हो, अतिरिक्त कोई भी हो, जितने भी स्वर हैं, ठीक है, वो हो, कोई स्वर हो, कोई स्वर हो, और स्वर के बाद क्या लगा हो? स्वर के बाद ये विसर्ग हो, ठीक है। या हम ये कह सकते हैं कि स्वर से पहले अ आ के अतिरिक्त, यानी इसको छोड़ के अ आ को ये क्रॉस मार देते हैं, छोड़ दीजिए, और इनके अलावा कोई भी स्वर हो, ई हो, ई हो, उ उ हो, ठीक है, री री हो, ए ए हो, तो कोई भी स्वर हो, ठीक है, और उसके बाद अगर विसर्ग लगा हो पहला, और विसर्ग के बाद क्या हो, और विसर्ग के बाद कोई भी स्वर हो, विसर्ग के बाद के बाद विसर्ग के बाद कोई स्वर, ठीक है, यहां अ आ को छोड़ करके कोई स्वर हो विसर्ग से पहले, और यहां पर विसर्ग के बाद कोई भी स्वर हो, तो इस विसर्ग को क्या बन जाता है? र बन जाता है। ये हमारा पहला नियम है, ठीक है। अब दूसरा नियम क्या कहता है? दूसरा नियम भी यही कहता है कि अ आ के अतिरिक्त कोई स्वर हो, यानी विसर्ग से पहले, यानी अ आ के अतिरिक्त कोई स्वर, यानी ये यानी ये स्वर है और इस स्वर से पहले, इस इस विसर्ग से पहले कोई भी स्वर, इस विसर्ग से पहले कोई भी स्वर, किसके अतिरिक्त? इनके अतिरिक्त, इस अ और आ के अतिरिक्त, यानी अ आ के अतिरिक्त कोई स्वर हो और उसके बाद विसर्ग हो और विसर्ग के बाद क्या हो? वर्गों का कौन सा? तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण या य र ल व, यानी इसके बाद क्या हो? य र ल व और ह हो या वर्ग। अब वर्ग कौन से मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में कि क वर्ग है, उसके बाद च है, उसके बाद ट है, फिर त है और फिर प वर्ग है। यानी क ख ग घ अंग च छ ज झ इ ट ठ ढ ढ ण त थ ध ध न और प फ ब भ म। ठीक है, इसको पूरा एक बार लिख देते हैं। अब ये पूरे क्या हो गया? वर्ग हो गया, क्योंकि वर्ग टोटल कितने होते हैं? जो ये वर्ग है वो टोटल 25 होते हैं और इन वर्गों का कौन सा? तीसरा, चौथा और पांचवा, यानी किसी भी वर्ग का ये कोई भी अक्षर आए, किसके बाद आए? इसके बाद, इस विसर्ग के बाद, यानी इस विसर्ग से पहले कोई भी स्वर हो, किसके अलावा? अ आ के अलावा, और विसर्ग के बाद य र ल व ह हो या इनमें से कोई भी स्वर हो तो इसको क्या बन जाता है? तो इसको र आधा र बन जाता है। ये दो नियम हमें बिल्कुल याद होने चाहिए। अब इसके बाद इनके उदाहरण के माध्यम से हम समझते हैं, देखते हैं उदाहरण। पहले इसको मिटा लेते हैं। तो आइए पहला उदाहरण देखते हैं। देखिए सबसे पहला उदाहरण क्या कहता है? मुनि धन अयम, ये क्या बन गया? मुनिरयम। अब इसको समझते हैं। सबसे पहला क्या कहता है? अ आ के अतिरिक्त कोई भी अन्य स्वर हो और उसके बाद क्या हो?
कोई भी स्वर हो। तो यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं मुनि। मुनि में यहाँ पर आप देखेंगे, सबसे पहले मुंह पूरा लिख देते हैं, नी। अब नी में हम अलग करते हैं तो पहले आधा न और इसमें ई की मात्रा, ठीक है, और उसके बाद क्या आया है, स्वर आया है, और उस स्वर के बाद क्या आ रहा है, अ य म। तो पहला हमारा नियम क्या कहता है कि अ आ के अतिरिक्त किसी भी अन्य स्वर, यानी अ आ के अतिरिक्त कोई भी अन्य स्वर, तो इस विसर्ग से पहले क्या है, ई है, या हम कह सकते हैं कि किसी भी अन्य स्वर, अन्य स्वर के बाद विसर्ग लगा हो, यानी इस विसर्ग से पहले मान लें, या हम ये कहें कि इस स्वर के बाद अगर विसर्ग लगा हो और दूसरे में यानी विसर्ग के बाद क्या हो, कोई भी अन्य स्वर हो, तो इस, इस विसर्ग की जगह क्या हो जाता है, आधा र बन जाता है। नियम कहता है अ आ के अतिरिक्त किसी भी अन्य स्वर के बाद विसर्ग हो, यानी अ आ नहीं है तो यहाँ पे अ आ नहीं है, अन्य विस-, अन्य स्वर कौन सा है, ई है, और ई के बाद क्या है, विसर्ग है, और उसके बाद और इस विसर्ग के बाद क्या है, कोई भी स्वर हो, कोई भी स्वर हो तो कोई में क्या आया है, स्वर अ आया है, ठीक है, तो क्या हो जाता है, विसर्ग को र हो जाता है, तो यहां पर र हो गया। अब इसको हम जोड़ देते हैं, ठीक है, तो इसको हम जोड़ते हैं तो मु न और प्लस ई, ये क्या बनना है, मुनि और र, और ये जब हम इसको जोड़ा और हमने इसको जोड़ा, यानी र प्लस अ जोड़ा तो ये पूरा अ बन गया, यानी पूरा ये अ र बन गया और य और म, तो ये हो गया मुनीर यम, ठीक है। उसके बाद दूसरा समझते हैं बधु प्लस इव, बधुरिव। अब इसमें क्या कहता है, बधु, फिर वही अ आ के अतिरिक्त किसी भी अन्य स्वर के बाद। अब यहां देखिए व को अलग किया, ध को हमने जब अलग किया तो इसमें उ की मात्रा लगी है, ठीक है, और माफ कीजिएगा यहां विसर्ग होना चाहिए, ठीक है, और इसके बाद क्या है, यहां पर विसर्ग है। तो यहां क्या कहता है, अ आ के अतिरिक्त किसी भी अन्य स्वर के बाद विसर्ग हो, यानी अ आ तो नहीं है, दूसरा जो है कि स्वर है और उसके बाद विसर्ग है, और उसके बाद, उसके बाद क्या है, कोई भी स्वर हो तो क्या हो जाता है, र हो जाता है। तो ये ई है, ये स्वर आ रहा है, तो यानी इसको क्या हो जाएगा, आधा र हो जाएगा। अब इसको जोड़ते हैं, व पूरा आधा ध और उ प्लस र प्लस इव, ठीक है। अब देखिए व पूरा आ गया, ध में उ की मात्रा, री र है आधा, इसको पूरा करेंगे ई की मात्रा लगेगी री और व, तो ये हो गया बधु रिव।
ठीक है, तो हमें क्या याद करना है कि अ आ के अतिरिक्त अन्य स्वर हो और स्वर के बाद विसर्ग लगा हो और विसर्ग के बाद कोई भी स्वर आ रहा हो तो वहां पर र हो जाएगा। तो ये समझ लिया हमने। उसके बाद इसके बाद अगला देखते हैं दूसरे नियम का, कह रहे हैं हरि प्लस गच्छति, क्या हो गया? हरीर गच्छति, हरीर गच्छति। अब देखिए ह और री है, ह और री है, अब हरि है यहां पर, तो यहां पर भी वही कह रहे हैं कि अ आ के अतिरिक्त, अब इसमें ई की मात्रा जुड़ी है, यानी ह है पूरा मान लीजिए, र को हमने आधा किया, इसमें ई की मात्रा, ई के बाद क्या है? विसर्ग है, और विसर्ग के बाद क्या होना चाहिए? वर्गों का तीसरा, चौथा या पांचवा वर्ण या ह र ल या वह। तो यहां पर क्या है? ग, तो ग यानी तीसरा आ रहा है, क ख और ग यानी वर्ग का तीसरा, यानी ग आ रहा है, तो ग च छ ती, तो इसका मतलब इस विसर्ग का क्या हो जाएगा? आधा र हो जाएगा। अब हम इसको जोड़ते हैं, अब हम इसको जोड़ लेते हैं। देखिए ह र में ई की मात्रा री और र हरि, यहां पर ऐसा कोई शब्द होता नहीं है, तो यहां ग आ गया, ग में इधर र छ च ती, हरिर गच्छति। ठीक है, ये आपने देखा। <coughs> इसके बाद लास्ट एक और उदाहरण समझते हैं। अगला उदाहरण है मुनि, यहां पर विसर्ग होगा, मुनि प्लस याति, मुनिर याति। अब यहां पर भी ठीक है, ऐसे ही देखिए मुंह को हमने अलग किया, उसके बाद नी है तो यहां पर नौ आधा हुआ ई की मात्रा, ठीक है, और उसके बाद क्या आ रहा है? विसर्ग, ठीक है, और विसर्ग के बाद क्या आ रहा है? या ती, ठीक है। अब नियम एक बार देखते हैं, कह रहे हैं अ आ के अतिरिक्त किसी भी अन्य स्वर के बाद विसर्ग, तो अ आ नहीं है यहां पर, ई है और ई के बाद विसर्ग आ रहा है, ये विसर्ग आ गया, और विसर्ग के बाद क्या हो? वर्गों का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण हो या य र ल व ह हो, तो यहां पर वर्ग नहीं आया है, यहां पर य र ल व ह में से य आया है, इसका मतलब इस विसर्ग का क्या हो जाएगा? र हो जाएगा। अब इनको जोड़ लेते हैं। अब देखिए मुंह नौ पे ई की मात्रा, मुनि र या ती, तो इस तरह का कोई शब्द नहीं होता, इस तरह का भी नहीं होता, तो ये यहां पर कैसे हो जाएगा?
मुनिर याति, तो ये हो गया मुनिर याति। तो इस जो है कि विसर्ग संधि में, रुत्वम विसर्ग संधि में सिर्फ हमने ये, हमें ये याद रखना है कि विसर्ग को र हो जाता है और र कैसे होता है, अ आ को छोड़ करके पहले शब्द में कोई भी स्वर हो और स्वर के बाद अगर विसर्ग लगा हो और उस विसर्ग के बाद या तो कोई भी स्वर हो या जो व्यंजन है, व्यंजन के जो वर्ग हैं उन वर्गों का किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा या पांचवा अक्षर हो या य, र, ल, व, ह में से कोई हो तो विसर्ग को र हो जाता है। तो अभी तक के लिए आपको मेरा नमस्कार, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।